Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज की इस TAROT CARD READING में हम देखने की कोशिश करेंगे कि अगले जो 12 घंटे हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS इन 12 घंटों में क्या रहने वाली है, उनकी सोच, उनकी THOUGHTS आपके लिए क्या रहेंगे अगले 12 घंटे। ओके व्यूअर्स, तो जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप उस पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ये रीडिंग GENERAL है, collective लेवल पर है, TIMELESS है और सभी zodiac signs के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल, मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। आप चाहें तो अपने एक्स पार्टनर के लिए देख सकते हैं और आप अगर चाहें तो अपने नेक्स्ट पार्टनर के लिए भी देख सकते हैं, यानी कि क्रश के लिए, बॉयफ्रेंड के लिए, गर्लफ्रेंड के लिए, किसी के लिए भी देखी जा सकती है ये रीडिंग। हस्बैंड वाइफ के लिए देख सकते हैं, वाइफ हस्बैंड के लिए देख सकती हैं। ओके व्यूअर्स, तो करते हैं रीडिंग स्टार्ट। हमने यहाँ कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं आपके लिए और जो हमारे पास बॉटम में कार्ड आया है वो आया है NEW विजन एंड बाकी सारे कार्ड्स हैं flowering, courage, guilt, morality and turning in. Okay, करते हैं रीडिंग स्टार्ट। तो यहाँ पर ना एक बात तो क्लियर है, ये पर्सन आपको बहुत ब्यूटीफुल मानते हैं। अगर आप कोई गर्ल है ना, तो अगर किसी बॉय के लिए देख रही हैं ये रीडिंग तो वो आपको बहुत ब्यूटीफुल मानते हैं, और अगर आप बॉय हैं और किसी गर्ल के लिए देख रहे हैं ना, तो वो आपको बहुत हैंडसम मानती हैं। यानी कि आप दोनों ही ना काफ़ी परफेक्ट हैं एक दूसरे के लिए, और आप दोनों को ही ऐसा लगता भी है कि आप दोनों का जो ये जोड़ है ना, ये शायद कुदरत ने बनाकर भेजा है, आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। यहाँ पर क्लियर है फ्लावरिंग को देखकर कि ये पर्सन आपको बहुत ब्यूटीफुल मानता है और आपकी हर बात से ना अग्री करता होगा ये पर्सन। बट हाँ, कुछ प्रॉब्लम्स आप दोनों के इस रिलेशनशिप में आई हैं और वो मैं यहाँ पर साफ देख पा रही हूँ गिल्ट के कार्ड को देखकर। तो गिल्ट है किसी बात का ना इस पर्सन को, हो सकता है इस पर्सन ने आपको कोई एक ऐसी बात बोल दी हो या फिर ब्रेकअप करके चले गए हों, या फिर कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि इस पर्सन के जीवन में कोई ना कोई एक ऐसा पर्सन है जो इस पर्सन के दिल पर पहले से ही राज करता आ रहा है, कोई पास्ट लवर है, समझ रहे हैं ना। तो कोई पास्ट लवर है जो इनको छोड़कर चला गया था और ये उस पर्सन के होना चाहते थे, बट वो इनका नहीं होना चाहता था, जिसकी वजह से वो रिलेशनशिप काफ़ी टॉक्सिक रहा है। तो ये पर्सन उस रिलेशनशिप से मिले दुख को ना सह नहीं पाते हैं, बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। और जब ये आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए थे, आपसे मिले थे, जब इनसे आपकी बात हुई है या आप इनकी लाइफ में आए हैं ना, तो इस पर्सन का थोड़ा सा नज़रिया देखने का बदला है लोगों को लेकर। जब यह पर्सन आपसे मिला तो इस पर्सन की सोच थोड़ी बदली, कि आज की लाइफ में भी ना बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं, आपके जैसे प्यारे लोग भी हैं जो इतनी केयर करते हैं, इतना प्यार करते हैं। तो इस पर्सन को आपसे मिलकर ऐसा लगा कि हाँ सच में बहुत प्यारे लोग हैं इस दुनिया में। ये पर्सन ना काफ़ी टूट गया था अंदर से, इसका काफ़ी हार्ट ब्रेक हुआ था उस पर्सन के जाने के बाद। तो ये आज भी जब अपनी पास्ट लाइफ को सोचता है ना, इमेजिन करता है ना, तो इसे बहुत दुख और तकलीफ़ होती है, जिस वजह से ना ये पर्सन काफ़ी दुख में रहता है। अगले बारह घंटे भी काफ़ी दुख में रहने वाला है। इसलिए नहीं कि पास्ट लवर की वजह से नहीं, इसने आपको कुछ ऐसा बोला है जिसकी वजह से ये पर्सन ना काफ़ी दुख और तकलीफ़ में रहने वाला है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि इसके वर्ड्स पर इसका कंट्रोल नहीं है। जब ये बोलने में आते हैं ना तो कुछ भी अनाप शनाप बोल देते हैं। आपसे कहते होंगे कि जाओ मेरी लाइफ से चले जाओ, मैंने ब्रेकअप कर लिया है, अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई नहीं चाहिए मेरी लाइफ में। तो ऐसा कुछ इस पर्सन ने किया है आपके साथ में, जिसका गिल्ट आज इसे अगले बारह घंटे भी रहने वाला है। और अभी भी इस पर्सन को ना इस बात का काफ़ी दुख है। ये पर्सन सोच सोच कर ही ना काफ़ी टेंशन में आने वाला है और इस वक्त भी इस पर्सन को काफ़ी टेंशन हो रही है। ये ठीक से सो भी नहीं पा रहा है कि इसने आपको ऐसा कैसे बोला है। तो इस पर्सन में अब करेज नहीं है आपका सामना करने की, आपके पास आने की, आपसे बात करने की। और इस पर्सन में इतनी भी हिम्मत नहीं है ना कि ये आपसे माफ़ी भी मांग सके। तो आपको फेस करने की हिम्मत नहीं बची है इस पर्सन में। इसने ऐसा ही कुछ आपके साथ में कर दिया है या बोल दिया है। ओके व्यूअर्स, तो यहाँ पर ना ये अपनी गलती को काफ़ी रियलाइज़ कर पा रहा है। हमारे पास टर्निंग इन भी है, तो इसे अपनी गलती का एहसास है और ये समझ पा रहा है अपनी गलती को। इसको किसी दूसरे की गाइडेंस की ज़रूरत नहीं है। इसका जो इंट्यूशन पावर है ना, इसको खुद ये बात समझा रहा है कि इसने कुछ गलत किया है तो इसको माफ़ी मांगनी भी चाहिए। बट हाँ, अभी ये चीज़ों को रियलाइज़ कर रहा है क्योंकि ये पर्सन ना चाहता नहीं है कि जो कुछ ये आपके साथ में कर चुका या फिर इसके पास लवर ने इसके साथ में किया है, दोबारा से ये सारी चीज़ ना रिपीट होती चली जाएं। तो ये पर्सन खुद को हील करना चाहता है। इस पर्सन ने सोचा है आपके साथ के बारे में, बट हाँ ये इतनी जल्दबाजी में आपको कुछ बताना भी नहीं चाहता है। तो ये पर्सन बताएगा, थोड़ा टाइम लेकर बताएगा। जब आपकी इनसे बात नहीं होती थी ना तो ये आपको कितना मिस करते थे, आपके बिना कितना तन्हा फील करते थे, कितना लोनली फील करते थे, आपके बिना ये रह भी नहीं पाते थे। तो इनका बहुत मन करता था आपसे बात करने का, फ़ोन उठाते थे आपको कॉल करने के लिए, बट ये सोच करके ना कि कहीं फिर से कोई झगड़ा ना हो जाए, कहीं फिर से कोई एक ऐसी बात ना हो जाए कि आप और भी ज़्यादा इनसे दूर चले जाएं या ये आपसे और भी ज़्यादा दूर चले जाएं। क्योंकि मैंने कहा ना इस पर्सन को गुस्से पर कंट्रोल नहीं है।
इसको अपने वर्ड्स पर कंट्रोल नहीं है, तो ये वही कंट्रोल लाने की कोशिश कर रहा है। ख़ुद के माइंड को ना अच्छे से हील करना चाहता है, अपने दिल को ना समझा रहा है आपके इसके रिलेशनशिप के लिए। अगर ये पर्सन पास्ट में आपसे प्यार नहीं करता था तो अब इसके दिल में ना वो प्यार वाली फीलिंग्स भी आती जा रही हैं। ये आपके लिए फ़ील करता जा रहा है, इसे रियलाइज़ हो रहा है कि आप में और इसके पास्ट लवर में कितना फ़र्क है। एक वो पर्सन था, एक आप हैं। आप इसकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आए हैं, आपने इसकी ज़िंदगी को खुशबू से भर दिया है। तो इसे अब ऐसा लगता है कि इसकी जो ज़िंदगी है ना उसमें कुछ रंग आ गए हैं। और अब इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि इसका जो विजन था ना एक ऐसे लॉयल पार्टनर को पाने का, वो पूरा हो गया है। अब इसे अपने लिए कोई NEW विजन बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको पाकर ही इसका वो विजन पूरा हो गया है। बट अब ये पर्सन ना थोड़ा रुक कर, ठहर कर, सोच समझ कर डिसीज़न लेना चाहता है। अब ये इस बार अगर आपकी लाइफ में आया ना तो कभी ना जाने के लिए आएगा, परमानेंट रहने के लिए आएगा। अगले बारह घंटे ये कुछ ना कुछ ऐसा डिसाइड ज़रूर करेगा, आपके लिए कोई कमिटमेंट दे सकता है, आपसे बात कर सकता है, आपको कॉल मैसेजेस कर सकता है, या फिर किसी के ज़रिए ना कोई पैगाम भेज सकता है। कुछ ना कुछ तो ये एक्शन लेगा पर्सन, मुझे ऐसा लगता है। बट हाँ, इससे पहले ये पर्सन ना खुद पर वर्क करना चाहता है, खुद को समझ पा रहा है कि क्या सच में ये आपसे प्यार कर बैठे हैं, क्या सच में आप इनको इतने पसंद आने लगे हैं कि अब आपके बिना खुद की लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर पा रहे हैं। तो अब ये पर्सन लाना चाहता है खुद में करेज, आपका हाथ थामने की, आपको कमिटमेंट देने की, आपके साथ दोबारा से रीयूनाइट होने की। ये पर्सन ऑन एंड ऑफ करता रहा होगा पास्ट में, बट हाँ अब ये पर्सन ना चाहता है कि इस बार अगर ये आए ना तो परमानेंट रह जाए। और जब ये इस बार आपका हाथ थामे ना तो कभी ना छोड़ने के लिए थामे, कभी भी आपसे जुदा ना होने के लिए आए। तो इसको थोड़ा टाइम तो लगेगा, बट हाँ ये पर्सन अगले बारह घंटे कुछ ना कुछ आपके लिए फ़ैसला लेगा, आपके लिए कुछ करने का सोचेगा, कुछ करेगा भी। ओके व्यूअर्स, तो ये पर्सन ना अगले बारह घंटे आप ही के बारे में सोचने वाला है, आपको कमिटमेंट देने का सोचने वाला है, आपके साथ परमानेंट रह जाने के बारे में सोचने वाला है। ओके व्यूअर्स, तो अगले बारह घंटे इस पर्सन की जो CURRENT FEELINGS हैं, इसके जो THOUGHTS हैं ना आपको लेकर, वो यही रहने वाले हैं। ओके, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी, कुछ तो हेल्पफुल रही होगी ये रीडिंग। अगर थोड़ा सा भी आपसे रेजोनेट की है, आपके लिए हेल्पफुल रही है ये रीडिंग, तो VIDEO को लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें और गॉड को ग्रेटिट्यूड शो करना कभी ना भूलें कमेंट बॉक्स में। ओके व्यूअर्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट VIDEO में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.